Hi all, and our Indian Contract Act is taking its last breath. जी हाँ, अंतिम साँसें ले रहा है हमारा Indian Contract Act, क्योंकि इतने सारे लेक्चर्स कवर करने के बाद जो अब आखिरी टॉपिक बचा है वो है agency. इस टॉपिक को कवर करने के बाद agency के साथ साथ हमारा Indian Contract Act भी ख़त्म हो जाएगा। बहुत लंबा सफ़र हमने तय किया है, अब आगे किसी दूसरे सब्जेक्ट्स को हम कवर करेंगे। तो फिर शुरू करते हैं कि agency क्या होता है। अच्छा, तो agency स्टार्ट करने से पहले एक सवाल जो मैं आपसे करना चाहता हूँ कि एलआईसी का नाम सुना है आपने, life insurance corporation of India. जी हाँ, लाइफ से रिलेटेड, हेल्थ से रिलेटेड ऐसी पॉलिसीज़ बेचती हैं लाइक मेडिक्लेम एक्सेट्रा। तो इन कंपनीज़ का, इन्हीं के साथ में दूसरी कंपनीज़ भी हैं मार्केट के अंदर जो ऐसे काम करती हैं, जैसे आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल, बजाज एलियंस, ऐसी कंपनियां जो हमें पॉलिसीज़ बेचती हैं। तो क्या ये कंपनियां हमें डायरेक्ट आकर हमारे पास में पॉलिसीज़ बेचती हैं? जी नहीं, इन कंपनियों के एजेंट्स होते हैं। जी हाँ, एजेंट्स को अपॉइंट करते हैं ये, और वो एजेंट्स हमारे पास आते हैं, वो इन पॉलिसी, इन कंपनियों के काम को, इन पॉलिसीज़ के प्रोडक्ट्स को, पॉलिसी, इन कंपनी के पॉलिसीज़ को हमें समझाते हैं और हमें कन्विंस करते हैं, और फिर हम हमारी ज़रूरत के हिसाब से हमारी मनपसंद चीज़ को पसंद करते हैं। जी हाँ, वो मनपसंद चीज़ पॉलिसीज़ होती हैं। तो ऐसी दूसरी कंपनियां भी हैं, बहुत सारी कंपनियां हैं, ये सिर्फ इंश्योरेंस से रिलेटेड नहीं, जी हाँ, दूसरी कंपनियां भी हैं मार्केट में जिनके एजेंट्स होते हैं। जैसे सीमेंट की जो कंपनियां होती हैं, अल्ट्राटेक, बनब बिनानी, इनकी भी agency लेनी पड़ती है। जब आप, जब एक व्यक्ति आपके शहर में अगर ऐसी चीज़ें बेचता है तो जी हाँ, वो इन कंपनियों की agency लेता है और फिर पर्टिकुलरली इन्हीं कंपनियों के प्रोडक्ट्स के अंदर डील करता है। जी, तो ये जो लोग होते हैं ये होते हैं एजेंट्स। और यही जो हमारा चैप्टर है आज, chapter tenth Indian Contract Act का, और लेक्चर कौन सा है, सेवनटीन्थ। तो ये जो पूरा चैप्टर है ये इस agency और एजेंट्स को ही डिवोटेड है। तो आइए फिर आगे शुरू करते हैं और समझते हैं कि किस तरीके से चैप्टर हमें समझाना चाहता है कि agency क्या होती है। देखिए, agency समझनी है तो एक व्यक्ति को हमेशा याद रखना पड़ेगा, वो है प्रिंसिपल। यहाँ प्रिंसिपल कौन है? यहाँ प्रिंसिपल है एलआईसी, बजाज एलियंस, ऐसी इंश्योरेंस कंपनियाँ। और अगर दूसरी तरफ जैसे मैंने सीमेंट का जो एग्जाम्पल दिया, तो सीमेंट फैक्ट्रीज या सीमेंट कंपनीज का कौन प्रिंसिपल है? जिस कंपनी की सीमेंट है, अल्ट्राटेक, बिनानी, ओके। तो ये जो लोग हैं ये हैं प्रिंसिपल, और जिन लोगों को ये अपॉइंट कर रहे हैं कि आप हमारे प्रोडक्ट्स और हमारी पॉलिसीज़ को जाके बेचिए, वो हैं एजेंट्स। मैं उम्मीद करता हूँ कि इन दो लोगों को आप कभी नहीं बोलेंगे अपने जीवन में। तो आइए फिर आगे चलते हैं प्रिंसिपल और एजेंट के कंसेप्ट से।
तो प्रिंसिपल जो होता है वो एजेंट को इंस्ट्रक्शंस देता है, एजेंट को गाइडेंस देता है कि आप जो है जाइए और मेरे प्रोडक्ट्स और मेरी पॉलिसीज़ एक्सेट्रा जो भी चीज़, जो भी चीज़ों में मैं बिज़नेस करता हूँ उन चीज़ों को आगे जाके प्रमोट करिए, उन चीज़ों को आगे जाके सेल करिए। और एजेंट के ऊपर आते हैं तो ये काम तो प्रिंसिपल का था, क्योंकि प्रिंसिपल का बात जो थी वो मैंने आपको समझा दी। अब जो आइए कि एजेंट जो होते हैं वो क्या करते हैं, तो एजेंट जो होते हैं वो इन चीज़ों को हमारे पास आके बेचते हैं, समझाते हैं, कन्विंस करते हैं और हमारी ज़रूरत के हिसाब से जो चीज़ें होती हैं वो हम उनसे ख़रीद लेते हैं। पर एक्चुअली हम चीज़ किसकी ख़रीद रहे हैं? हम चीज़ ख़रीद रहे हैं उस प्रिंसिपल की, उस कंपनी की, और उनका जो मीडिएटर है हमारे और उस कंपनी के बीच में जो मीडिएटर है वो है एजेंट। वो उनकी जो सर्विसेज है वो हमें मुहैया करा रहा है। तो अब जो चीज़ हमें सीखनी है वो है सब्सटीट्यूटेड एजेंट, सब एजेंट। जी हाँ, एजेंट तो मैंने समझा दिया, एजेंट के साथ साथ एक और टर्म है सब्सटीट्यूटेड एजेंट या फिर सब एजेंट। मतलब ये तीनों अलग अलग चीज़ें हैं, पर एजेंट के अंदर ही दो चीज़ें जो डिवाइड हो रही हैं वो है सब्सटीट्यूटेड एजेंट और सब एजेंट। ओके, तो जो सब एजेंट होते हैं वो एजेंट ही किसी और दूसरे व्यक्ति को अपॉइंट करता है कि आप, मैं नहीं, आप जाके उस पॉलिसी को बेचिए, आप जाके उस प्रोडक्ट को बेचिए। तो एजेंट खुद अपने नीचे एक आदमी को अपॉइंट करता है। मान लीजिए अगर मैं किसी कंपनी की agency लेता हूँ बेचने के लिए, मैं एलआईसी का एजेंट बन जाता हूँ, तो यहाँ पर मैं अगर अपने भाई को कहता हूँ कि मैं नहीं, मैं घर पे रहूँगा, आप जाके बेचिए, तो अगर मेरे नाम से agency है तो मेरा भाई जो है वो सब एजेंट है, वो मेरे नाम से बिज़नेस तो कर रहे हैं पर वो सब एजेंट है, वो जाके अब लोगों को कन्विंस कर रहे हैं। ठीक है, तो ये है सब एजेंट का कंसेप्ट। सब्सटीट्यूटेड एजेंट का जो कंसेप्ट है वो मैं आगे चल के आपको समझाऊंगा जब हम इस चैप्टर को कवर करेंगे। आज का जो लेक्चर है वो पूरी तरीके से इंट्रोडक्टरी लेक्चर है और हम जो है आज सिर्फ समझेंगे इन सारे कंसेप्ट्स को। अब जो एजेंट है जो हमारे पास आता है कन्विंस करने के लिए, तो हम इस पूरे चैप्टर के अंदर कौन हुए? थर्ड पार्टी। जी हाँ, मैं थर्ड पार्टी हूँ, आप थर्ड पार्टी हो। अगर आप कोई प्रोडक्ट खरीद रहे हो किसी एजेंट के थ्रू तो आप थर्ड पार्टी हो, अगर मैं खरीद रहा हूँ तो मैं भी थर्ड पार्टी हूँ। तो इसी तरीके से अगर मैं इस चैप्टर में अगर ख़ुद को एजेंट बताऊँ किसी कंपनी का, और मैं अगर आपके पास में आता हूँ कोई पॉलिसी कोई प्रोडक्ट बेचने के लिए, तो आप थर्ड पार्टी हैं, मैं एजेंट हूँ, और जिस कंपनी की agency मैंने ले रखी है वो प्रिंसिपल है मेरी। तो हम तीनों के ऊपर ये पूरा चैप्टर रिवॉल्व करेगा। ठीक है, और अब जो आगे एक और चीज़ मैं आपको समझाना चाहता हूँ वो है अथॉरिटी की। अथॉरिटी एक्सप्रेस या इम्प्लाइड। जी हाँ, प्रिंसिपल कई बार एक्सप्रेसली डिक्लेयर करता है कि जो ये भाई साहब है, यानी कि जो मैं हूँ, मैं एजेंट हूँ उस कंपनी का। ये एक्सप्रेसली जो मेरी कंपनी है, प्रिंसिपल है जो, वो बता देंगे, ठीक है, कि हाँ ये मेरे एजेंट है। और कई बार इम्प्लाइड रहेगा, अगर मैं उनके बता उनकी तरफ से कोई और दूसरा काम कर देता हूँ, उनकी जो हित में कोई काम कर देता हूँ, और उस चीज़ों को वो नज़रअंदाज ना करते हुए सह लेते हैं, समझ लेते हैं कि ठीक है कोई प्रॉब्लम नहीं है, जो उनने हमारे लिए काम किया हम उनसे बिल्कुल कोई प्रॉब्लम नहीं है हमें। तो ये एक इम्प्लाइड अथॉरिटी है। मैं आगे चैप्टर्स में समझाऊंगा, पर जो इन दो टर्म्स हैं, इन दो टर्म्स को मैं चाहता हूँ कि आप समझें कि एक्सप्रेस और इम्प्लाइड दो तरीके की अथॉरिटी होती है। और अब जो आगे समझने का जो आखिरी टॉपिक है आज के इंट्रोडक्टरी लेक्चर के अंदर, वो है agency को क्रिएट करना पहला, दूसरा है रेटिफिकेशन ऑफ इंडस्ट agency, और जो तीसरी है वो है रिवोकेशन ऑफ agency. जी हाँ, तीन तरीके की एजेंसीज हैं, जैसे कि क्रिएट करना agency को, या फिर रेटिफाई करना, और तीसरा है रिवोक करना। तो आइए अब समझते हैं कि क्रिएट करना, तो agency जैसे कि मैं किसी कंपनी की agency ले लेता हूँ कि आज से मैं इनके प्रोडक्ट्स के अंदर डील करूँगा, तो यहाँ पर agency क्रिएट हुई। दूसरी है जो है वो है रेटिफिकेशन। तो रेटिफिकेशन ऑफ agency का मतलब है कि अगर कोई एजेंट, यानी कि मैं अगर कोई ऐसा काम बिना मेरी प्रिंसिपल की रजामंदी या कंसेंट के कर देता हूँ और बाद में मेरा जो प्रिंसिपल है वो उस चीज़ को आगे एक्सेप्ट करता है, अडॉप्ट करता है कि जो भी मेरे एजेंट ने काम किया है वो बिल्कुल सही है, मेरा कंसेंट है इम्प्लाइड, और जो भी इनने किया है उसके लिए अगर कोई इनफॉर्मल कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं तो मैं ज़िम्मेदार होऊंगा। तो इस तरीके से आप agency को रेटिफाई करते हो कि पहला जो काम हुआ वो आपके बिना कंसेंट के हुआ, बिना आपकी अथॉरिटी के हुआ, और बाद में आपने उसको रेटिफाई कर दिया कि ठीक है मैं इसे अडॉप्ट करता हूँ या एक्सेप्ट करता हूँ, ये जो चीज़ें हुई हैं वो सही है, मैंने ही कहा था ऐसा काम करने को, या जो कहा है वो मेरी नज़रों में जो करा है इस व्यक्ति ने, एजेंट ने, वो मेरी नज़रों में बिल्कुल सही है। तो ये एक तरीके की रेटिफिकेशन होती है। आगे पूरा का पूरा जो है सब चैप्टर है रेटिफिकेशन के नाम से 196 सेक्शन से स्टार्ट हो रहा है, हम कवर करेंगे, पर अभी जो है वो समझना ज़रूरी है कि किन चीज़ों के बारे में हमारा पूरा चैप्टर जो है agency वो बात कर रहा है। जो तीसरा है वो है रिवोकेशन ऑफ agency. जी हाँ, अगर कोई ऐसा गलत काम एजेंट कर देता है जो प्रिंसिपल को बिल्कुल सही नहीं लगता, तो ऐसी जगह जो प्रिंसिपल है वो agency को रिवोक कर सकते हैं। तो ये जो चैप्टर है ये भी सब चैप्टर है, ये भी आगे जाके हमें agency के सब चैप्टर के अंदर पढ़ने को मिलेगा। और अब जो आखिरी चीज़ है जो मैं आपको बताना चाहता हूँ, एक टेबल जो है वो मैं चाहता हूँ कि आप ड्रॉ करिए अपने पास में, वो है agency चैप्टर के डिवीज़न की। जी हाँ, किन किन सेक्शंस के अंदर कौन कौन सी चीज़ें कवर हो रही हैं, वो चीज़ें, वो सेक्शंस अगर आप याद कर लेते हैं तो आसान होगा आपके लिए इन चीज़ों को समझना, पढ़ना। तो ये जो स्क्रीन पे आपके सामने जो आ रही है इमेज, इसमें बता रखा है कि सेक्शन 182 से 189 तक जनरल प्रोविजंस की बात कर रहा है कि एजेंट्स को, एजेंट कौन है, प्रिंसिपल कौन है, agency क्या होती है, एक्सप्रेस इम्प्लाइड क्या होता है, ऐसी चीज़ें। सेक्शन 190 से 195 के बीच में सब एजेंट की बात हो रही है, जो मैंने बताया। सब एजेंट कौन होते हैं कि मैं तो एजेंट हूँ और मैं किसी सामने तीसरे व्यक्ति को और अपॉइंट कर देता हूँ कि आप मेरे बिहाफ पे काम करिए, मैं प्रिंसिपल के बिहाफ पे कर रहा हूँ और आप मेरे बिहाफ पे काम करिए।
जो तीसरी चीज़ है वो है रेटिफिकेशन सेक्शन 196 से सेक्शन 200 जो मैंने आपको समझाया। सेक्शन 201 से सेक्शन 210, 201 से 210 के बीच में रेवोकेशन की बात हो रही है। सेक्शन दो दो सौ ग्यारह से 221, टू डबल वन से 221 तक एजेंट की ड्यूटीज़ की बात हो रही है। सेक्शन 222 से 224 तक प्रिंसिपल्स की ड्यूटी की बात हो रही है। पहले एजेंट की हो रही है, बाद में प्रिंसिपल की हो रही है। और जो आखिरी चैप्टर का डिवीजन है agency के अंदर वो है सेक्शन 226 से 238, जो थर्ड पार्टी के बारे में बात कर रहा है, यानी कि आपके बारे में बात कर रहा है। और जो भी व्यक्ति किसी भी एजेंट से कन्विंस होकर अगर कोई चीज़ करता है, एक्सेप्ट करता है, ख़रीदता है, वो थर्ड पार्टी है इस कॉन्ट्रैक्ट के अंदर। तो यहाँ पर हमारा जो चैप्टर है वो स्टार्ट होने के लिए बिल्कुल रेडी है। और अब हम अगले लेक्चर के अंदर ये कवर करेंगे कि agency क्या होती है, सेक्शन कौन से सेक्शन से, सेक्शन 182 से हम लोग कवर करना चालू करेंगे agency, और उसके बाद हमारा Indian Contract Act ख़त्म हो जाएगा। तो जो ये लेक्चर है ये इंट्रोडक्टरी लेक्चर था चीज़ों को समझाने के लिए कि जो आगे आने वाले चैप्टर हैं वो किस तरीके से रहेंगे। बाकी जो पूरा agency का चैप्टर है बहुत आसान है, बहुत ज़्यादा आसान है। मैं कहूँगा कि पूरे Indian Contract Act में अगर कोई चीज़ आसान है, मतलब अगर मैं कोई दो चीज़ों को सिलेक्ट करूँ कि ये दोनों चीज़ आसान है, तो उसमें से एक चीज़ जो होगी वो agency भी होगी कि जी हाँ, पूरा agency का चैप्टर बहुत आसान है, बहुत जनरल बातों के बारे में बात कर रहा है। तो बहुत मज़ा आएगा, अगले लेक्चर में कवर करते हैं। Thank you and have a good day.